आखिर समुंदर की गहराई में जाते हुए हमें किन किन खतरनाक जानवरों का सामना करना पड़ेगा आई ये जानते हैं सबसे पहले सता पर आपको कई तरह की मचलिया और लोग भी तेरते हुए दिखेंगे जिसके बाद 130 फीट निचे स्कूबा डाइवर डाइफ करने के लिए आते हैं 200 फीट वो जगा है जहाँ पर आपको औरकाज भी देखने को मिलेंगे 300 से 50 फीट की गहराई में वेल शार्क का आना या फिर दिखाई देना आम बात है और अगर आप बहुत ज्यादा लखी हो तो आपको 500 फीट की गहराई के बाद जाइंड ऑक्टोबस भी देखने को मिलेंगे 600 फीट की गहराई में बहुती मिस्टेरियस ज्यू पाया जाता है जाइंड और फिश और भाई ये बहुत ज्यादा बड़े होते है 1900 फीट वो गहराई की लिमिट है जिसके नीचे ब्लू वेल भी नहीं जाती और अगर आप 2700 फीट की गहराई तक गए तो यहाँ पर पूरी भूर्ज खलिपा भी डूप सकती है 4200 फीट नीचे तक आपको वाइट शार्क भी देखने को मिल सकती है और 6600 फीट की गहराई में बहुती डराऊना जिव देखने को मिलेगा ब्लैक ड्राइगन फिश 15000 फीट की गहराई असल में अंगूलर फिश का घर माना जाता है जिसके बाद 35000 फीट वो जगा है जहाँ पर मरियाना ट्रेंच का बॉटम मोजुद है जहाँ पर कई तरह के बैक्टेरिया वाइरस और इंसानों द्वारा फैलाए गया प्लास्टिक भी मोजुद है